महिला सशक्तिकरण, जल संरक्षण, पशुपालन, खेतीबाड़ी आदि से जुड़े कार्यों को देखने, सीखने और अपने यहाँ करने की ललक पश्चिम अफ्रीका के माली, जेगबारा और सेनेगल देशों से 10,000 किलोमीटर दूर धौलपुर खींच लाई। चौदह सदस्यों के दल ने धौलपुर के सरमथुरा के गोपालपुरा, सोने का गुर्जा स्थित बकरी पालन संवर्धन केंद्र बाड़ी के बिजौली का दौरा किया। कैमिट के निदेशक मामा दोयू ने बताया कि मंजरी फाउंडेशन के द्वारा माली में जाकर जो समूह से जुड़ा प्रशिक्षण दिया गया था और उसी कार्य को बेहतर तरीके से सीखने और आजीविका के कार्यों को देखने के लिए हम धौलपुर आए हुए हैं। हम यहाँ पानी पंचायत एवं उसकी भूमिका, समुदाय के भागीदारी, महिलाओं की सामाजिक मुद्दों पर समझ आदि को बारीकी से देख रहे हैं और अपने यहाँ की परिस्थितियों से मेल करते हुए अपने सवाल जवाब कर रहे हैं। दल में नौ महिलाएं हैं जो समूह से जुड़े कार्यों को भी देखने और समूह से जीवन पर प्रभाव को समझने आई हैं। दल के साथ आए कैमिट के अध्यक्ष आलियू खेता ने बताया कि हम धौलपुर में रहकर विभिन्न प्रकार के सामाजिक कार्यों को देख रहे हैं और सीख भी रहे हैं। धौलपुर और माली की भौगोलिक परिस्थितियां बहुत ही कुछ धौलपुर से मेल खाती है, इसलिए हमने धौलपुर को चुना है। मंजरी फाउंडेशन के इस विजिट को करा रहे आशीष पाराशर ने बताया कि यह दल बकरी पालन, मुर्गी पालन, आम की पैदावार आदि के बारे में भी जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। स्वयं सहायता समूह के आगे की प्रक्रिया को भी समझ रहे हैं। धौलपुर में यह प्रसिद्ध तीर्थ स्थानों, पर्यटन स्थलों का भी भ्रमण करेंगे। भरतपुर से सतीश सारस्वत की रिपोर्ट।